Hey everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी ठीक होंगे और रेसिपीज़ को एंजॉय करते होंगे। तो ये आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक टेस्टी सी रेसिपी। ये बहुत ही फ़ायदेमंद भी होती है, बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो आज हम बनाएंगे घिया और चने से टेस्टी सी रेसिपी। यहाँ पे हमने एक कटोरी चना दाल ली है। इसको हमें अच्छे से धो लेना है, वॉश कर लेना है। हम इसे दो तीन पानी अच्छे से मसल मसल के धो लेंगे। और ये देखिए हमारी दाल धुल के रेडी हो चुकी है। तो इसमें हम डालेंगे पानी। यहाँ पे हमने लगभग एक गिलास के करीब पानी डाला है और पानी डाल के इसे हम ढक करके रख देंगे आधे घंटे के लिए, ताकि हमारी जो दाल है वो अच्छे से फूल जाए। इसके बाद हम घिया को धो लेंगे अच्छे से। ये घिया हमने अच्छे से धो ली थी। इसके बाद हमने इसे छील लिया है। यहाँ पे हमने बिल्कुल नरम नरम सी ताज़ी सी घिया का इस्तेमाल किया है और इसको हम छील लेंगे अच्छे से। इसको छीलने के बाद हमें काट लेना है। इस तरीके से आगे का और पीछे का पार्ट हम इसका निकाल लेंगे। इसको दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे और इस तरीके से हाफ़ करने के बाद हम इसे पतला पतला सा काट लेंगे। इस तरीके से हम इसे पतला पतला हमें काट कट कर लेना है। इसके बाद जब हम इसे पतला पतला कट कर लेंगे, इसके बाद हम इसे इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में भी कट कर लेंगे। तो इस पूरी घिया को हमें इस तरीके से कट करके रख लेना है। देखिए हमारी सारी घिया जो है वो कट चुकी है। इसके बाद हम आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिए हैं दो प्याज, एक मीडियम साइज़ की, एक छोटी साइज़ की हमने प्याज ली है और इसको हमें छील लेना है और छील करके दोनों को हम कट कर लेंगे। इनको भी हम बारीक बारीक कट करेंगे। इस तरीके से हाफ़ कट करने के बाद हम प्याज को कट कर लेंगे। जब तक हमारी प्याज कट हो रही है तब तक आप चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पे हमारी प्याज जो है वो कटने लगी है। इसी तरीके से हमें बारीक बारीक दोनों प्याज़ों को कट कर लेना है। प्याज कट के रेडी हो चुकी है। अब बारी आती है टमाटरों की। तो यहाँ पे हमने तीन टमाटर लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के, एक छोटा साइज़ का टमाटर लिया है। इनको भी हमें बारीक बारीक सा कट कर लेना है। इन सभी चीज़ों को हम बारीक बारीक कट करेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। प्लस घिया तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। घिया हार्ट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। हार्ट अटैक वगैरह की जो दिक्कतें होती है लोगों को, उनको घिया खाना चाहिए। यहाँ पे हमने टमाटर को कट कर लिया है। उसके बाद हमने अदरक लहसुन का बना लिया है पेस्ट। ये देखिए आधा घंटा हो चुका है, हमारी दाल भी अच्छे से सोक हो चुकी है। तो इसको हम इसमें कुकर में डाल देंगे। कुकर में दाल डालने के बाद हमने कटे हुए घिया को डाल लेना है। सारी घिया को इसमें डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। यहाँ पे हमने एक से डेढ़ गिलास पानी का यूज़ किया है। आपको दाल जितनी गाढ़ी रखनी है, पतली रखनी है, आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं। इसके बाद हमने डाला है हल्दी पाउडर और इसमें हम लगा देंगे सीटी। हमें एक तेज़ आंच पे सीटी लगानी है और दो सीटी हमें बिल्कुल धीमी आंच पे लगानी है। तो जब तक हमारी दाल हो रही है तब तक हम यहाँ पे ग्रेवी बना लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने एक सीटी आने के बाद, धीमा करने के बाद ग्रेवी बनाना स्टार्ट किया था, क्योंकि सीटी निकलने में भी टाइम लगती है, प्रेशर निकलने में थोड़ा वक्त लग जाता है। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में डाला है तेल। तेल को गर्म होने के बाद इसमें हमने डाला है दो तेज पत्ते। तेज पत्ते से बहुत अच्छा स्वाद आता है और खुशबू बहुत अच्छी आती है। यहाँ पे लौंग, इलायची और काली मिर्च हमने डाली है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा। हींग डालने से गैस नहीं बनती है, प्लस स्वाद बहुत अच्छा आता है, तो इसलिए हींग को डालेंगे। इसके बाद हमने डाली इसमें बारीक कटी हुई हमारी प्याज। प्याज को हमने भुनने देना है थोड़ी देर। हम प्याज को मीडियम आंच पे भुनेंगे। हमें ध्यान रखना है कि प्याज जले नहीं। तो प्याज जब ट्रांसपेरेंट होना स्टार्ट हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे हमारे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट से जो टेस्ट आता है वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है इसमें। तो इसको हम भुनेंगे प्याज को हल्का ब्राउन होने तक। प्याज हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है, तो हमें इसे हल्का ब्राउन होना, जब हमारी प्याज स्टार्ट हो जाएगी तब तक भुनना है हमें। तो ये देखिए हम बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे और मीडियम आंच पे इसे हम भुनेंगे। तो यहाँ पे हमारी प्याज जो है वो ब्राउन हो चुकी है। तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए हमारे सारे टमाटर। टमाटरों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें। आंच को हम मीडियम पे ही रखेंगे। टमाटरों को अच्छे से चला लेने के बाद इसमें हम डालेंगे मसाले, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हमने डाला है थोड़ा सा किचन किंग मसाला। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। ये नमक हमने यहाँ पे स्वाद अनुसार डाल रहे हैं, हम बाद में इसमें नमक नहीं डालेंगे। तो सारा नमक हमने यहीं पे ग्रेवी में डाल लिया है। इसको हम ढक करके पकने के लिए छोड़ देंगे। हमने इसमें थोड़ा सा पानी भी डाला था, आप चाहें तो डाल सकते हैं। इससे क्या होता है, जो ग्रेवी होती है वो जलती नहीं है और अच्छे से पक जाती है। तो यहाँ पे हमने अच्छे से ग्रेवी को पक जाने दिया है। ग्रेवी हमारी देखिए कितनी अच्छे से पक चुकी है। इसके बाद हम अपनी दाल को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी दाल जो है वो अच्छे से पक चुकी है, जिसे हमने एक तेज़ आंच पे सीटी लगाई है और दो सीटियाँ हमने इसमें धीमे आंच पे लगाई है। तो इसको सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करने के बाद ये ग्रेवी हमारी जो अच्छे से पक चुकी थी, हमारा तड़का अच्छे से पक चुका था, इसमें हमने सारी दाल को डाल लेना है। इसके बाद हम इसको चलाएंगे, मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम आँच को तेज़ कर देंगे। तेज़ आंच पे हम इसे सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और दाल को पकने देना है। यहाँ पे ये सब चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। इसको हम दाल को पकने के लिए छोड़ देंगे तीन से चार मिनट तक। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। ये देखिए दाल काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गई है एक दूसरे में और काफ़ी अच्छे से ये पकने लगी है। ये दाल रखने के बाद गाढ़ी हो जाती है, तो इसलिए हम इसे बंद कर देंगे। ये पक करके रेडी हो चुकी है। इसमें धनिया मिलाएंगे तो ये बाद में और अच्छी गाढ़ी कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। अब यहाँ तक वीडियो देख लिया तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी आपको कौन सी चाहिए।